हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shivi और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं ITO यानी indian talent olympiad का class 4 का फर्स्ट राउंड का ईयर 2018-19 का मैथमेटिक्स का question paper. सो चलिए स्टार्ट करें। Our first question, 5 ones, 2 tens, 3 hundreds, 4 thousands, 4 ten thousands and 6 lakhs when written in figures is. So यहाँ पर जो सबसे ग्रेटेस्ट वैल्यू है वो है लैक्स, देन उसके बाद टेन थाउजेंड्स, देन उसके बाद thousands, then hundreds, then tens, then ones. ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। सो अब हम इसको राइट करते हैं। सो 6 लाख सबसे बड़ा है, उसके बाद फोर टेन थाउजेंड उससे छोटा, उससे छोटा फोर थाउजेंड, उससे छोटा थ्री हंड्रेड, उससे छोटा टू टेन्स और उससे छोटा फाइव वंस। सो ये हमें ऑप्शन सी में दे रखा है, so it's correct. Next, which of the following statement is true for the given angle? So ये जो एंगल है वो 180 डिग्री से छोटा है। देखिए 180 डिग्री क्या होता है, ये this is a one straight angle यानी एक 180 डिग्री और ये 180 डिग्री से छोटा है। So option C, angle ABC is less than 180 degree. This is the angle ABC. Next, if two third of the chalk was used, what was the original length of the chalk? देखिए this is the chalk and two third of the chalk is used, यानी one third of the chalk बच रही है। ये जो पीस है ये वन थर्ड है टोटल नंबर ऑफ जो टोटल थी चौक की लेंथ। नाउ वन थर्ड यानी एक चौक है उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड करा है, उसमें से वन पार्ट जो है वो है टू सेंटीमीटर का। Now what was the original length of the chalk? So उस चौक के थ्री पार्ट्स करें। सो, अब ये फाइंड करने के लिए हम टू सेंटीमीटर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे जो कि आएगा six centimetre. So option three C is correct. Choose the number from the options to be filled in the empty circle such that the numbers remain in descending order. So यहाँ पर एक कुछ सर्कल्स हैं और this is an empty circle. ये जो है ये डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हो रहा है। सो, हमसे पूछा गया है कि चूज कीजिए ऑप्शंस में से कि कौन सा इस एम्प्टी सर्कल की जगह पर आएगा। सो, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में हो रहा है, यानी ये 8124 से छोटा एंड सेवन हंड्रेड एंड सॉरी 7920 से बड़ा होना चाहिए, इन दोनों के बीच का नंबर होना चाहिए। सो, ये और ये तो एट वन टू फोर से बड़े हैं और ये सेवन नाइन टू ज़ीरो से छोटा है। इन दोनों का बीच का नंबर ऑप्शन सी में दे रखा है, so it's correct. Next, Meena got eight notes. If she has two thousand in all, which combination of notes does Meena have? So इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी है। वो हमको पता चलता है कि देखिए बाकी जो ये ऑप्शन ए बी और सी है इनमें एट नोट्स से कम या ज़्यादा है। एट नोट्स तो है ही नहीं टोटल नंबर ऑफ नोट्स का, तो ये हो ही नहीं सकता है। बल्कि जो ऑप्शन डी है उसमें टोटल नंबर ऑफ नोट्स तो हमको दे रखे हैं three notes of five hundred and five notes of hundred. ये टोटल नंबर ऑफ एट नोट्स है और उसको एट नोट्स ही मिले थे और so option D is correct. और यहाँ पर अगर हम चेक करें तो three notes of five hundred, five hundred into three is equals to one thousand five hundred and five notes of hundred is equals to five hundred. Now one thousand five hundred plus five hundred is equals to two thousand, यानी ऑप्शन डी करेक्ट है। Our next question, Rahul measured the width of his cupboard in inches. It was 156 inches. How many feet wide is his cupboard? So यहाँ पर जो है twelve inches is, uh, twelve inches is equals to one feet. So twelve inches is equals to one feet. हमें इसको फीट में कन्वर्ट करना है तो पहले हम वन फिफ्टी सिक्स को डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से। one fifty six divided by twelve is equals to thirteen, यानी जो आंसर आएगा वो हमारा आएगा थर्टीन फीट। ये हमें दे रखा है ऑप्शन सी में, so it's correct. Next, a fashion designer uses six metre fifty centimetre of cloth to make a dress. How much cloth will be required for twelve such dresses? So ये फाइंड आउट करने के लिए हम सिक्स मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर को मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व से, which is equals to seventy eight meter. So option B में दे रखा है, so it's correct. Our next question, how many more triangles must be shaded so that half of the given figure is shaded? This, uh, so this is the figure. इसमें ऐसे जो triangles है वो total number है सिक्सटीन. Now half shade करना है, so sixteen divided by two हम करेंगे, so एट आएगा, यानी एट ट्रायंगल्स शेडेड होने चाहिए। नाउ एट ट्रायंगल्स में से फोर को शेड कर रखा है, सो हमें फोर और ट्रायंगल्स को शेड करना होगा। सो ऑप्शन सी में दे रखा है, so it's correct.
Our next question, match the following. यहाँ पर हमें इसको मैच करना है। सो चलिए मैच करते हैं। 4 5 6 8 डिवाइडेड बाय 100। सो इसमें जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा 45 और रिमाइंडर आएगा 68। सो ए यहाँ हम लिख देते हैं, ये 3 से मैच हो रहा है। 44 डिवाइडेड बाय 10। सो इसमें क्वेश्चन आ रहा है 4 एंड रिमाइंडर आ रहा है 4। सो ये 1 में दे रखा है, सो ये मैच हो रहे हैं। नेक्स्ट 2632 डिवाइडेड बाय 4। सो ये मैच हो रहा है 4 से। क्वेश्चन आएगा 6 5 8 एंड रिमाइंडर आएगा 0। सो यहाँ हम सी लिख देंगे एंड लास्ट डी जो है वो 2 से मैच हो रहा है, सो यहाँ हम डी लिख देंगे। अब ये ऑर्डर हमें दे रखा है ऑप्शन डी में, so it's correct. Our next question, which of the following statement is false? So इसमें आंसर जो है वो करेक्ट है, वो ऑप्शन सी है। 2451 is the smallest odd digit number formed using digits 5, 4, 2 and 1. So ये फॉल्स है, इससे भी छोटे digits, small, uh, smaller digits form हो सकते हैं। सो ऑप्शन सी पे हम टिक कर देंगे। So our next question, consider the prices of these items below and answer the question. So ये कुछ आइटम्स हैं और इनके प्राइसेस हमें यहाँ पर दे रखे हैं। Now Seema wants to buy half kg kiwi, one pastry and one donut. The total amount she needs to pay is. So यहाँ पर देखिए कीवी का प्राइस है 190 पर केजी। नाउ सीमा को हाफ केजी चाहिए कीवी, तो यानी हमें इसको, इसकी जो प्राइस है उसको डिवाइड करना पड़ेगा 2 से। सो 190 डिवाइडेड बाय 2 इज इक्वल्स टू 95, यानी हाफ के जी कीवी की कॉस्ट हो गई 95। तो यहाँ हम लिख देते हैं 95 प्लस नाउ 1 पेस्ट्री। नाउ यहाँ पर 2 पेस्ट्रीज की कॉस्ट है रुपीज़ 100, यानी 1 पेस्ट्री की कॉस्ट होगी 100 डिवाइडेड बाय 2, 100 डिवाइडेड बाय 2 इज इक्वल्स टू 50, यानी रुपीज़ 50 प्लस 1 डोनट। नाउ यहाँ पर 3 डोनट्स की कॉस्ट हमको दे रखी है रुपीज़ 39। सो 1 डोनट की कॉस्ट होगी 39 divided by 3 which is equals to rupees 13 plus 13 is equals to 158। ये हमें ऑप्शन ए में दे रखा है, so it's correct. Next, Madhuri made sweets for Diwali and arrange them in 5 boxes. After putting 18 sweets in each box, she was left with 15 more sweets. How many total, uh, total sweets did she make? So यहाँ पर उसने 5 बॉक्स को इक्वली 5 बॉक्स में उस स्वीट्स को अरेंज किया है और हर बॉक्स में 18 स्वीट्स थी और ये अरेंज करने के बाद उसके बाद, उसके पास 15 और स्वीट्स बच गई। सो अब ये फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम 18 मल्टीप्लाइड बाय 5 करेंगे, which is equals to, which is equals to 90। So यहाँ 90 हम लिख देंगे। अब हम 90 प्लस 15 करते हैं, 90 plus 15 is equals to 105। Option D में दे रखा है, so it's correct. Our next question, which of the following is true? So इसका आंसर हमें दे रखा है ऑप्शन बी में, thirteen sorry three fifteen A M is quarter past three in morning. A M है यानी इट्स मॉर्निंग, क्वार्टर पास्ट थ्री यानी क्वार्टर मतलब 15 मिनट्स यानी तीन बजकर पंद्रह minute. So option B is correct. वैसे फ्रेंड्स मैंने मेरे चैनल पर टाइम से रिलेटेड कि टाइम को कैसे देखते हैं, आवर एंड सेकेंड हैंड क्या होता है, मिनट हैंड क्या होता है, इसका भी एक वीडियो बना रखा है। अगर आप चाहें तो इस वीडियो के बाद उसे भी देख सकते हैं। Now our next question, it is now 7:45 AM, where will the hour end be 1 hour later? So 7:45 AM हो रहा है अभी, यानी जो आवर एंड होगा वो 7 और 8 के बीच में होगा। नाउ 1 आवर बाद होगा 8:45 AM। 8:45 AM में 9 और 8 इन दोनों के बीच में होगा। So option C between 8 and 9 is correct. Next, Harshad has 1 by 3 of 72 chocolates. Madhav has 1 by 8 of 192 chocolates. Who has more number of chocolates? So ये फाइंड आउट करने के लिए हर्ष, सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं कि हर्षद के पास कितनी चॉकलेट्स है। 1 by 3 of 72 यानी 72 के अगर हम 3 पार्ट्स करेंगे और उसमें से एक पार्ट ले लेंगे तो वो क्या होगा। सो ये फाइंड आउट करने के लिए हम करेंगे 72 divided by 3 which is equals to 24। So एक पार्ट 24 का है यानी हर्षद के पास है 24 चॉकलेट्स। सो हम लिख देते हैं एच के पास है seven, sorry, 24 chocolates, 24। Now अब 192 है, one, one by eight of 192 यानी one by two, sorry, 192 के हम 8 पार्ट्स करेंगे और उसमें से 1 पार्ट ले लेंगे। सो ये फाइंड आउट करने के लिए हम करेंगे 192 divided by 8 which is equals to 24, यानी माधव के पास भी 24 चॉकलेट्स ही है, यानी उन दोनों के पास इक्वल्स है। So option C is correct, both have the same number of chocolate. Our next question, in the year 2004 Mr. Rathod completed 6 years in the company. How many years experience will he get till the year 2018 in the same company? So 2004 में, ईयर 2004 में उन्होंने 6 इयर्स कंप्लीट करे ईयर 2004 में। नाउ उसी सेम कंपनी में 2018 तक उनका कितना एक्सपीरियंस हो जाएगा? सो, 4 से 2018 तक कितने इयर्स होते हैं? 14 इयर्स। तो 14 इयर्स तो ये, और 2004 में उन्होंने 6 इयर्स और करे थे, तो यानी 14 plus 4, sorry 6 is equals to 20, यानी option C 20 years is correct. Next, the circle chart shows the number of students taking part in annual function in different categories. If there are 40 students taking part in singing, then how many students are taking part in annual function? Now, ये पूरा एक सर्कल चार्ट है और इसमें बताया जा रहा है कि ये एक एनुअल फंक्शन है और उसमें singing, dance, play, speech and anchoring ये सब है और स्टूडेंट्स पार्ट ले रहे हैं। ना अगर सिंगिंग में 40 स्टूडेंट्स ने पार्ट लिया है, सो टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एनुअल फंक्शन में पार्ट लिया है? सो, जो सिंगिंग है वो क्वार्टर, यानी इस सर्कल चार्ट का क्वार्टर होता है 40। सो, अब पूरा सर्कल में हम क्या करेंगे, 40। अब एक सर्कल में 4 क्वार्टर्स होते हैं, सो 40 into 4 which is equals to 160. So option A में ये दे रखा है, so it's correct. Next, which of the following denotes incorrect fraction showing the shaded part their respect of their respective figures? So incorrect fraction हमें यहाँ ऑप्शन डी में दे रखा है। देखिए ये हेक्सागन है और इसमें से 4 पार्ट शेडेड हैं और टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स है 6। सो इसका फ्रैक्शन होना चाहिए था 4/6 और it is also equals to 2/3, but यहाँ पर 2/6 दे रखा है जो कि इनकरेक्ट है। सो ऑप्शन डी पे हम टिक कर देंगे।
Now our next question. Harish started painting a wall on December 26. He completed his painting in 2 weeks. On which date his painting will be ready? So, वो एक वॉल को पेंट कर रहा है और उसने अपनी पेंटिंग स्टार्ट करी दिसंबर और ट्वेंटी सिक्स ऑफ दिसंबर को और उसको 2 वीक्स लगे। सो 2 वीक्स मतलब कितने डेज? 14 डेज। 1 वीक में होता है 7 डेज, सो 14 डेज। सो 26 के बाद 14 डेज, नाउ 4 डेज 30 तक, फिर 31 डेज होते हैं, सो 31 यानी 5 डेज। एंड अब कितने बचे डेज? 9 और डेज, यानी 9 जनवरी। सो ऑप्शन बी में दे रखा है, so it's correct. Our next question, which of the following figures do not have a line of symmetry? Now ये कुछ फिगर्स और पूछा गया है, which of the following figures do not have any line of symmetry. So इसका आंसर है एक तो ये, देन ये। अब देखिए इसमें कोई लाइन ऑफ सिमेट्री आ ही नहीं रही है, एंड ये अब हम कैसे भी लाइंस बना ले कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं आ रही है। सो यानी फिगर 1, 4 एंड 5। सो ऑप्शन डी में दे रखा है, so it's correct. Our next question, which of the following table shows the weight of some students in pictorial form? Who, whose weight is second highest? So यहाँ पर हमें पिक्टोरिकल फॉर्म में वेट दे रखा है कुछ स्टूडेंट्स का। नाउ इसमें दे रखा है कि एप्पल के is equals to 10 K G, strawberry is equals to 5 K G and orange is equals to 2 K G and इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर दे रखा है। सो अब क्वेश्चन है कि whose weight is second highest. अब ये फाइंड करने के लिए हमें सबका वेट कैलकुलेट करना होगा। नाउ हाईएस्ट वेट है सिद्धि का एंड सिद्धि से कम वेट है रानी का, यानी option C Rani is correct. Next, which two figures have shaded parts that represents equivalent fractions? So इसका आंसर है ऑप्शन सी। देखिए यहाँ पर 4 इक्वल पार्ट्स हो रहे हैं और उनमें से एक पार्ट को शेड किया है, यानी 1/4। नाउ यहाँ पर 4 इक्वल पार्ट्स हो रहे हैं, राइट? ये 4 इक्वल पार्ट्स हैं, उसमें से एक पार्ट को हाफ शेड किया और एक पार्ट को हाफ शेड करा है। सो इन दोनों को अगर हम कंबाइन करेंगे तो ये 1 स्क्वायर के ही बराबर होगा, यानी ये भी हो गया 1/4। सो ये दोनों इक्वलेंट है, so option C is correct. अब हम आ चुके हैं हाई ऑर्डर थिंकिंग सेक्शन पर। सो, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Study the given equation. ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। सो इक्वेशन दे रखी है that this is equals to diamond plus diamond plus diamond plus diamond plus diamond plus diamond and this is equal, uh, multiplied by diamond, and, uh, when it is multiplied the answer is 294. Now find the values of this and diamond. So friends, इसके लिए हमें चेक करना होगा ऑप्शंस को, किन दो ये जो ऑप्शंस दे रखे हैं, सो इनमें से कौन से ऑप्शन को हम अगर मल्टीप्लाई करेंगे सो आंसर 294 आएगा। सो अगर हम ऑप्शन बी 42 और 7 को मल्टीप्लाई करते हैं सो जो, आ, प्रोडक्ट में हमें मिलेगा वो आएगा 294, यानी option B is correct. Next, next question, question number 24, find the values of B, C, B and C in the following equation. So friends, यहाँ पर इसका जो आंसर है वो है option D, B is equals to 2 and C is equals to 5. चलिए हम इसको पुट कर कर देख लेते हैं। B की जगह पर हम डालेंगे 2 और C की जगह पर हम डालेंगे 5। अब हम चेक करते हैं। सो 2 minus 0 is 2, 8 minus 2 is equals to 6 and 2 minus 4 तो हो नहीं सकता, यानी 4 जो होगा, यानी 4 जो होगा वो, अ, बन जाएगा 3 और ये 2 था सो ये बन जाएगा 12। Now 12 minus 4 is equals to 8 and 3 minus 2 is equals to 1, right? तो यानी इसके अकॉर्डिंग b की वैल्यू हो गई 2। एंड अब 1 8 6 2 minus 9 C 1, C is equals to 5। देखिए 2 minus 1 1 and 5 minus, sorry 6 minus 5 is equals to 1, यानी ये भी करेक्ट है। That means option D is correct. Our next question, Arya has two numbers x and y. The value of x is 2 times the value of y. If the sum of these two numbers is 14,700, what is the value of y? अब फ्रेंड्स, क्योंकि हाई ऑर्डर थिंकिंग सेक्शन है, हमें बहुत हाई थिंक करना पड़ेगा। सो मैं आपको इसको एक सिंपलेस्ट फॉर्म में समझाती हूँ। देखिए, जो x की वैल्यू है, so x is equals to 2y, right? यहाँ पर दे रखा है x is 2 times the value of y, so x is equals to 2y and y तो y ही होगा। तो टोटल नंबर ऑफ y कितने हैं? 3। सो अब हम क्या करेंगे, 14,700 को डिवाइड करेंगे 3 से और जो भी आंसर आएगा वो हमारा वैल्यू होगा y का। This is the simplest form आप किस इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सो अब इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, So this is equals to 4900. ये ऑप्शन सी में दे रखा है, so it's correct. Our next question, fill the blank spaces in anti-clockwise direction. Friends, clock ऐसे चलती है ना, अब हमें इसका एंटी क्लॉकवाइज निकालना है, सो वो होगा ऐसे, यानी पहले इसका, देन इसका, देन इसका। सो, अब ये फाइंड करने के लिए हमें ये फाइंड आउट करना होगा कि यहाँ पर एक्चुअली में पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है एक्चुअल में। सो, देखिए पैटर्न ये है कि 6 मल्टीप्लाइड बाय दिस नंबर, जैसे 6 मल्टीप्लाइड बाय 5 इज इक्वल्स टू 30। तो ये पैटर्न यहाँ पर ऐसे फॉलो हो रहा है कि ये वाला 6 जो है उसको हम इस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे जो भी यहाँ दे रखा है इस सर्कल में, और फिर इस सर्कल वाला नंबर होगा प्रोडक्ट। सो, अब ये है कि 6 को हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि two one six, two hundred and sixteen आएगा। सो 6 को अगर हम 36 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे सो जो हमारा आंसर आ जाएगा 216। नाउ 6 को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि 0 आ जाए, सो आंसर होगा 0। एंड 6 को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि 60 आ जाए, तो आंसर होगा 10। नाउ एंटी क्लॉकवाइज पूछा है, सो आएगा 10, 0 एंड 36, जो कि ऑप्शन डी में दे रखा है, so it's correct. Our next question, our next question, if triangle means square, square means circle, circle means diamond and diamond means pentagon, then what will be the shape of compact disc? So जो compact disc होती है वो उसका जो shape होता है वो होता है, सो जो compact disc का shape है वो सर्कल होता है, ये तो हम सभी को पता होता है। सीडी, सीडी का शेप मोस्टली सर्कल होता है। तो यहाँ पर सर्कल मीन्स डायमंड है, यानी सर्कल को हम डायमंड कहते हैं। So option C diamond is correct. Our next question, Rohan goes 30 meters towards north, then turns to his right and walks 10 meters. Again he takes a right turn and goes 30 meter. In what direction is he from his starting point? So friends, सबसे पहले हमें ये पता चलना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कहाँ होता है। So north, south, east and west. Now he goes 30 meters towards north, 30 meters towards north, 30 meter. Now he takes his right. So ये उसका राइट है, सो ये 10 मीटर यहाँ पर चलेगा एंड देन वापस वो राइट लेगा।
यानी ये एंड यहाँ पर वो 30 मीटर्स जाएगा। Now what, uh, now in what direction is he from his starting? So इसका आंसर होगा option B, east. So option B is correct. So our next question, which is the odd one out? So यहाँ पर जो ऑड है वो है option C, 33 plus 1. So it's correct. Next, Rohini says Sagar's grandfather is the only son of my father-in-law. How Rohini is related to Sagar? So Rohini Sagar से ऐसे रिलेटेड है कि रोहिणी सागर की ग्रैंड मदर है। So option D is correct. What will come next in the given figure pattern? So this is a figure pattern. ये एक फिगर पैटर्न है और यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि नेक्स्ट क्या आएगा। सो, ये फाइंड करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि यहाँ पर पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है। तो चलिए अभी हम लेटर्स को हटाते हैं और ये जो शेडेड रीजन है इसका पैटर्न देखते हैं। सो, पहले शेड यहाँ हो रहा है, फिर ये इस तरफ शिफ्ट हो रहा है, फिर ये इस तरफ शिफ्ट हो रहा है। ये देखिए यहाँ शिफ्ट हो गया, देन ये यहाँ शिफ्ट हो गया। इस तरीके से शेडेड रीजन में पैटर्न फॉलो हो रहा है। नाउ अब अल्फ़ाबेट्स में क्या हो रहा है, तो अल्फ़ाबेट्स में ये पैटर्न फॉलो हो रहा है कि एच, एच के बाद क्या आता है आई, आई के बाद जे, यानी एक स्किप किया, देन एम एन ओ एक स्किप किया, एस टी यू एक स्किप करा। इस तरीके से पैटर्न यहाँ पर फॉलो हो रहा है। तो अब हमें इनमें से ऑप्शंस चेक करने होंगे। सो फर्स्टली हम फर्स्ट ऑप्शन ही चेक करते हैं। सो वो है P then R. So P Q R, एक यहाँ पर स्किप हो रहा है, यानी option A is correct. Now our next question, choose the correct figure from the options which contains the given figure as its part. तो फ्रेंड्स ये जो फिगर है, ये जो फिगर है इसको मैंने अभी ट्रेस कर दिया, तो इसको मैं सेलेक्ट करती हूँ और अब हम इसको यहाँ मूव करते हैं। सो देखिए यहाँ पर एमडेड है, यानी option C is correct. Our next question, if fruit, uh, if we remove fruit P and fruit M from the series given below, then dash will be come exactly in middle. So यहाँ पर हमें P को, फ्रूट P को और फ्रूट M को रिमूव करना है। सो अब मिडल में क्या आता है? सो यहाँ पर सबसे पहले हम काउंट करते हैं कि ये टोटल नंबर ऑफ फ्रूट्स कितने बचते हैं। सो 1 2 3 4 5 6 7, 7 बचते हैं।
सो ये वन टू थ्री एंड ये वन टू थ्री। अब इन दोनों के बीच में क्या आ रहा है? क्यू, यानी option B is correct. Our next question, in the, in the following question group the given figures into three classes using, using each figure only once. So अब यहाँ पर ये डिवाइड कैसे हो रहे हैं? इस तरीके से उनके शेप से। ये कुछ, अ, शेप्स हमें यहाँ पर दे रखे हैं। अब वो शेप्स क्या हैं? Sphere, cylindrical and cone shapes है। सो ऐसे हमें इनको कैटेगराइज करना है। सो चलिए पहले हम कोन करते हैं। वन एट, सॉरी वन, फिर आएगा थ्री एंड देन एट, राइट। अब नेक्स्ट कैटेगरी अगर हम ले, I am sorry, yes, so next, next category हम करते हैं cylinder. So one two and three and अब हम करते हैं हमारी नेक्स्ट कैटेगरी, नेक्स्ट कुछ फिगर्स को कैटेगराइज। सो वो होंगे वन टू एंड थ्री। अब ये ग्रुप हमें कहाँ दे रखा है? ऑप्शन सी में। So it's correct. Next and last question, figure out from amongst the four alter-, alternatives as to how the pattern would appear when the transparent sheet is folded along the dotted line. So this is the transparent sheet और अगर हम इसको ऐसे फोल्ड करते हैं तो क्या फिगर ऑब्टेन होगा। सो फ्रेंड्स, ये यहाँ पर हमें दो डॉट्स दे रखे हैं और ये शेप्स दे रखे हैं। अगर हम इसको फोल्ड करेंगे तो ये डॉट्स इन शेप्स के मिड में आ जाएंगे, यानी option C is correct. So friends, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक बटन को ऐसा ब्लू बना दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस पाने के लिए। मेरा एक एंटरटेनमेंट चैनल भी है, उसका नाम Shivideep ki duniya है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप चाहें तो उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं एंटरटेनमेंट वीडियोस पाने के लिए। Meet you in the next video, till then bye.